हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका अमारी यूट्यूब चैनल पर देखिए हम आज बात करने वाले हैं संख्या पद्धत के उपर जो की कम्पुटेटिव एक्जाम में हर कम्पुटेटिव एक्जाम के लिए बहुत ही महतुपोड साबित होने वाला और अधिकतों कोश्च आते हैं इसी तो संख्या पद्धत में हम संख्याओं के उपर बात करते हैं तो हमें संख्या जानने के लिए सबसे पाले हमें क्या जानना होगा अंक जानना होगा तो सभी लोग जानते हैं और नहीं जानते हैं तो हम हैं किसलिए हम बताएंगी देखें अंक की बात करें त कितने अंख होते हैं जिसमें से जीरो एक दो ती चार पांच छे साथ आठ नौ और बस यही नौ तक टोटल कितने अंख होते हैं दस अंख होते हैं इनी दस आंखों से हम संख्या का निर्मार करते हैं कम से कमसे न hon कहने चाहिए और अधिक्ताम में संख्या बना सकते यह तो सबसे परले-डने के कीओ हम साथ मुल्त को लिए एक लुजिए हम अभर को एक को लिया इक संख्या को निर्मार हो गया कितनी है शाद यह बहुत algsters Chinese बाद में जेरो को लेज़े हमने लेलिया तो किस संख्या का निर्मारह गए 10 का हुआए इसी तरह से अगर हम लेपते हैं कोई का दाइज लीजिए फिर पाँच लेजिए छे लीजिए टीन अंक लेजिए तो कुछ से संख्या का निर्माड उगए 906 पर पहुच लिजिए फिर पहुच लिजिए फिर चार लिजिए किस संख्या का निर्माड हुगा। ठें किसकी हिस प्राक्टिक संख्याति इसे घ्रीजी में करते हैं चृwnie नंबर है चृ nein ओस गे अग अगरेजिम बोलते यूज ड्र नंबर और इसकी बात करें, तो हम जहां से गिंती शुरुवात करते हैं, गिंती हम कहां सुरुवात करते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे करके हम सुरुवात करते हैं, जीरो से सुरुवात नहीं करते हैं, तो प्राक्रितिक नमबर वही नमबर है, जहां से हम गिंती का सुरुव पूड संख्या की बात करें अगर इसी प्राक्रितिक संख्या में अगर हम जी 0 को भी सामिल कर लेते हैं तो ये सभी संख्या जोजाएंगी अ पूड संख्या संख्या हो जांगे जी जी रो Sag जो आ पूंच छै साथ आठ नव दस ग्यारह ऐसे डाट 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 अनंत तो यह सभी संख्या है कौन से संख्या होती है पूर संख्या होती है अब बात करेंगे हम पूरांग संख्या की पूरांग संख्या में एगर रिरात्म हो पूरांग भी सामिल कर लिजीए देखिए जीरो एक दो तीन चार परज छैस साथ आठ नव दस ओ एसे डाट डाट अनंत तक और इदर माइनस एक माइनस दो माईनस ये- माईनस चार आधर भी डाट-डाट-डाट अनंत तक अगर सामिल कर लेते हैं तो यह सभी संख्याय refuge कैसे हो जाती il इसमें देखिए दो पोडह एक धरात्मक युद रीडात्मक प्यूरायक, इसके बाद हम बात करते हैं, पर्मय संख्या की, पर्मय संख्या की बात करें तो इसकी परिवासा होती है, कि इसे P by Q के रूब में लिखा जाता है, और Q not is equal to 0 जैसे हम एक लिखते हैं तो एक के बटे में एक रहता है हमेशा 0 लिखते हैं उसके बटे भी एक रहता है तो कुछ कभी भी 0 नहीं हो सकता Q यानि कि हर और P तो इसको हम समाजने के लिए अब देखिए पूडांग संख्याओं में अगर हम बटे वाली संख्या हैं जिसे एक बटे दो तीन बटे चार चार बटे पांच भी ले लेते हैं तो इस अभी कैसे संख्या हो जाएंगी पर में संख्या एक दो एक बटे दो तीन बटे दो चार बटे पांच इस अभी संख्याएं ले लेते हैं और इधर माइनस पूडांग माइनस दो माइनस दो बटे तीन माइनस चार बटे पांच और डाट डाट अनंत इधर भी अनंत तो इस अभी कैसी संख्याएं हो जाती हैं परिमे संख्य सब्सक्यां पूरान को यह पूड़ां तो क्या हो गया इसमें पूरान संख्यां फुर्शाघिस मीरता हो गया आगे अगर बात करते को परिमे संख्याओं की, तो आपरिमे संख्याओं वे संख्याओं होती हैं, जो परिमे संख्याओं के अंतरगत नहीं आएंगी, वो सभी क्या हैं, आपरिमे संख्याओं, जैसे काड़ी में दो, काड़ी में तीन, ऐसी संख्याओं जिनका वर्गमूल न निकरे, काड़ी में हो या एक बार-बार पूछा जाता है पाई, पाई कैसी संख्या है, तो पाई क्या है, अपर्मे संख्या है, और फिर सभी पर्मे संख्याईं, सभी पर्मे संख्याईं वास्तविक संख्या होती है, और सभी अपर्मे संख्याईं वास्तविक संख्या होती है, इसकी परिवासा यही होती है कि सभी परिमी संख्याओं और अपरिमी संख्याओं को को सामिर कर लिया जाता है कर लिया जाता है तो वास्तविक संख्याओं का देर मार होता है वास्तविक संख्या क्या होता है निर्माण होता है अब देखे कैसे होता है कि सभी वास्तविक संख्याओं या तो परिमी संख्या होंगी या अपरिमी संख्या होंगी लेकिन सभी परिमी संख्याओं क्या होती है एक वास्तविक संख्या होती है और सभी अपरिमी संख्याओ इसमें बार-बार सवाल पुछता है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या तो क्या होगी एक होगी और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या अनंत होगी पता नहीं हमें अगर बात करते हैं सबसे पूड़ संक्या की तो पूड़ संक्या सबसे चोटी पूड़ संक्या क्या है जीरो है और सबसे बड़ी क्या है अनन्थ है नहीं पता है पूड़ांग संक्या में जादा confusion होता है इसमें देखिए कहेगा कि सबसे छोटा धन पूड़ांग क्या होता तो सबसे बढ़ा सफ न को होता है कर रहे थे शबसे बड़ के आप wanna पूरा टार क्या ख़्व हो दाइए चुड़ा कि भूट करें तो मन पता नहीं हे इसे को जानकारी है सिल करेंगे जैसे आपके पास अगका एक उर्पई कर जाए तो तो और किसी के पास दस उर्पय करज है, तो किसी के पास अगर दस उर्पय करज है, और आपके पास एक उर्पय करज है, तो उससे आप अमीर हैं कि नहीं, तो उससे आप अमीर हैं, इसलिए जो जितना छोटा रिड होता है, वही अमीर बैक्ति होता है, तो सबसे बड़ा अत्मक्पूल आख में ग्यांत नहीं और फिर पर्मिया संख्या की बात करें न तो हमें पता ही हो गया कि पी वाइ की कि रूप में होती है क्यों वरा द रापनाट कि 5 n8 नहीं है उसके बाद आप आर में संख्या toronen 2 a rings 3ены pri लारी ज़के 10 अंडरूट फाई इसी तरह से जो ऐसी संख्या है जिनका वर्ग मूल नहीं निकलता अंडरूट में होती है या अच्छार होती है वो सभी क्या है अपर्मिय संख्या है और सभी पर्मिय संख्या है वास्तोविक संख्या होती है सभी वास्तोविक संख्या है या तो पर्मिय सं चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों को सेयर करें ताकि अधिक लोग इसका इससे लाव उठा पाए और ऐसी वीडियो की देखने के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए थैंक्यू जैए